Hello friends, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपकी जो cartridge है वो क्लॉग हो गई है, जहां वो पूरी तरह से ड्राई हो गई है, तो इंक जहां से बाहर नहीं आ रही है, तो हम उसको कैसे ठीक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारी जो cartridge है अगर यहाँ नीचे से क्लॉग हो जाती है तो उसकी जो मेन वजह होता है वो यही होती है कि हमारा जो inkjet printer है वो हमने काफ़ी देर से उसे यूज़ नहीं किया होता है, जिसकी वजह से वो जो हमारा cartridge है वो यहाँ से नीचे से ब्लॉक हो जाता है, उसकी जो इंक है वो यहाँ पर ड्राई हो जाती है, सूख जाती है, जिसकी वजह से जो वो प्रिंट नहीं कर पाता है। जैसे कि मैं अभी आपको बता देता हूँ, जैसे मेरे पास यहाँ पर कॉटन बड्स है, अगर मैं इस बड्स की मदद से इसे जो इसकी नोजल है उस पर इसे करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कुछ भी नहीं आ रहा है, ये बिल्कुल मामूली सा आ रहा है। यहाँ पर इसका मतलब ये है कि यहाँ से हमारी जो इंक है वो बाहर नहीं आ पा रही है। तो हमारा जो cartridge है वो यहाँ से नीचे से क्लॉग हुआ है, जिसकी वजह से यहाँ पर हमारा जो इंक है वो बाहर नहीं आ पा रहा है। तो अभी हम बात करेंगे हम कैसे इसे ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ, मेरे पास Canon का 745 जो cartridge है वो मौजूद है अभी, जो ब्लैक है। तो अभी इसकी जो इंक है यहाँ से सूख चुकी है, क्योंकि मैंने काफ़ी देर से अपना जो प्रिंटर है उसे यूज़ नहीं किया था। तो अभी इसको हमें कैसे खोल सकते हैं, तो सबसे पहला तरीका तो ये है कि आप एक बड्स लीजिए, कॉटन बड लीजिए, उसे यहाँ पर मैंने एक गर्म पानी लिया है, ये बहुत ज़्यादा गर्म पानी नहीं है, ये मतलब मीडियम सा है। तो इस ऐसा पानी आपको ले लेना है और उसके बाद आपको इसे थोड़ा सा पानी इससे निकालना है और उसको सिंपली यहाँ पर नोजल पर इसे ऐसे करना है। तो ऐसे करने से आपकी जो इंक है वो यहाँ से नोजल से आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ कुछ सी बाहर आ रही है। तो आपकी जो क्लोग नोजल है यहाँ पर जो इसका नीचे से हमारा इंक का पूरी तरह से बंद हुआ होगा वो यहाँ से खुल जाएगा। तो अभी जैसे मैंने यहाँ पर पानी लगाया था तो यहाँ पर कुछ इंक निकली है, लेकिन अगर मैं इसे दोबारा से यहाँ पर चेक करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ नहीं आ रहा है। इसकी जो मेन वजह है वो यही है कि यहाँ पर हमारी जो इंक है वो पूरी तरह से यहाँ पर सूख चुकी है। तो अब हम इसे कैसे ठीक कर सकते हैं, इसके लिए आपको गर्म पानी लेना होगा। गर्म पानी में आपको ये ध्यान रखना होगा कि आपकी जो जहाँ पर जो चिप है, जहाँ से हमारा जो प्रिंटर है वो अटैच होता है, आपको इसको पानी के अंदर नहीं जाने देना है। सिर्फ आपको इतनी, इतना सा हिस्सा अपनी cartridge का इतना सा हिस्सा आपको पानी में डालना है, ताकि जो यहाँ पर इंक जमी हो वो सारी की सारी यहाँ पर निकल जाए। तो सिंपली अभी ये मेरे पास गर्म पानी है, इसको मैं सिंपली इसमें डुबोऊंगा। आपको इसको इसमें डुबोना है, लेकिन इस हिस्से पर नहीं डुबोना है ताकि इसमें पानी ना जाए। आपको सिर्फ निचले हिस्से को यहाँ पर गर्म पानी में डुबो देना है।
इसको आप पाँच से दस मिनट रख सकते हैं। अगर आपकी जो cartridge है वो ज़्यादा क्लोग होगी तो इसको थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन अगर कम होगी तो आप इसको सिंपली थोड़ी देर के लिए पानी में रख सकते हैं और इससे जो आपकी नोजल है वो नीचे से खुल जाएगी और इंक है जो वो बाहर आने लगेगी। तो आपको इसे ऐसे इंक को बाहर निकालना है। तो अभी मैं इसे गर्म पानी में डुबो रहा हूँ। तो अभी मैं इसे थोड़े पाँच दस मिनट के लिए यहाँ पर डुबो देता हूँ। तो अभी मैं अपनी जो cartridge है उसे बाहर निकाल लेता हूँ। इसको मैंने दस मिनट के लिए यहाँ पर डिप किया था गर्म पानी में। तो अभी जो मैंने निचला इसका हिस्सा है आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो अभी हमारी जितनी भी ब्लॉकेज वगैरह थी या इंक जो हमारी ड्राई हुई थी वो सारी बाहर यहाँ पर आ चुकी है। तो अभी मैं इसे अपनी जो cartridge है उसको अच्छे से यहाँ पर कपड़े से साफ़ कर लेता हूँ। तो आपको इसे अच्छे से साफ़ कर लेना है। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कहीं भी पानी ना रह जाए, नहीं तो यहाँ पर जो हमारा शॉर्ट सर्किट है वो हो सकता है। तो आपको इसको अच्छे से साफ़ करना है। तो अभी हमारी जो cartridge है वो यहाँ पर जो नीचे से ब्लॉक थी वो यहाँ से खुल चुकी है। अब इसको आपको चेक करना है तो आप एक वाइट शीट ले सकते हैं, आप इसे चेक कर सकते हैं ऐसे। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर हमारे जो इंक है वो अच्छे से यहाँ से बाहर आ रही है। तो हमारी जो cartridge है वो यहाँ पर अभी अच्छे से खुल चुकी है। तो फ्रेंड्स ऐसे आप इसे अच्छे से ठीक कर सकते हैं। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।